ओम साई राम। आपका हमारे चैनल Shrimad Home Remedies में स्वागत है और हम आपको साई सच्चरित्र के छठे अध्याय के बारे में बताएंगे, जिसे हेमाड पंत ने लिखा है। छठे अध्याय में रामनवमी का उत्सव है, मस्जिद का जीर्णोधार है, गुरु के कर स्पर्श की महिमा है, चंदन समारोह है, उर्स और रामनवमी का समन्वय है। अभी सबसे पहले हम आते हैं इसके ऊपर कि गुरु के कर स्पर्श के गुण। जब सदगुरु ही नाव के खवैया हैं तो निश्चय ही कुशलता तथा सरलता पूर्वक इस भव सागर के पार उतार देंगे। शब्द का उच्चारण करते हुए ही मुझे श्री साईं की स्मृति आ रही है। ऐसा प्रतीत होता है कि मानो वो स्वयं मेरे सामने खड़े हैं और मेरे मस्तिष्क पर उदी लगा रहे हैं। वे अब अपना वरद हस्त उठाकर मेरे मस्तिष्क पर रख रहे हैं। मेरा हृदय आनंद से भर गया है। आज जब मैं कह रहा हूं तो ऐसा लगता है कि साईं बाबा साक्षात मेरे सामने खड़े हैं और ये कह रहे हैं कि छठा अध्याय दर्शकों को सुनाओ। मेरे नेत्र से प्रेमाश्रु बह रहे हैं। एक्चुअली में जो प्यार साईं बाबा बरसाते हैं तो आप भी उसमें आनंद विभोर हो सकते हैं। मेरा हृदय आनंद से भर गया है, मेरे नेत्रों से प्रेमाश्रु बह रहे हैं। सदगुरु के कर स्पर्श की शक्ति महान आश्चर्यजनक है। सूक्ष्म शरीर जो संसार के भस्म करने वाली अग्नि से भी नष्ट नहीं होता है, वो गुरु के कर स्पर्श से पल भर में ही नष्ट हो जाता है। अनेक जन्मों के समस्त पाप नष्ट हो जाते हैं। ऐसे व्यक्ति जिन्हें धार्मिक और ईश्वरीय प्रसंगों में पूर्ण अरुचि है, उनके भी मन स्थिर हो जाते हैं। श्री साईं बाबा के मनोहर रूप के दर्शन कर कंठ प्रफुल्लता से रूम जाता है, आंखों से अश्रुधारा प्रवाहित होने लगती है और जब हृदय भावों से भर जाता है तब स्वयं भावों की जागृति होकर आत्मा अनुभव के आनंद का आभास होने लगता है। मैं और तू, ये भेद नष्ट हो जाता है और तत्क्षण ही ब्रह्म के साथ अभिन्नता प्राप्त हो जाती है। जब मैं धार्मिक ग्रंथों का पठन करता हूं या सुनाता हूं तो क्षण क्षण में सदगुरु की स्मृति हो आती है। बाबा राम या कृष्ण का रूप धारण कर मेरे सामने खड़े हो जाते हैं। साक्षात बाबा ऐसा लगता है कि कभी राम के रूप में खड़े हैं तो कभी कृष्ण के रूप में खड़े हैं और स्वयं अपनी जीवन कथा कहते हैं कि हमारी जीवन कथा को सुनाओ।
अर्थात जब मैं भागवत का श्रवण करता हूँ तब बाबा श्री कृष्ण का रूप धारण कर लेते हैं और तब मुझे ऐसा प्रतीत होने लगता है कि वही भागवत या भक्तों के कल्याणार्थ उद्धव गीता सुना रहे हैं। जब कभी भी मैं किसी से वार्तालाप किया करता हूँ तो मैं बाबा की कथाओं को ध्यान में लाता हूँ, जिससे उनका उपयुक्त अर्थ समझाने में सफल हो सकूं। तब एक शब्द या वाक्य की रचना भी नहीं कर पाता हूँ, परंतु वे स्वयं कृपा कर मुझसे कहने के लिए कहते हैं हेमाडपंत की साई सचित्र, तो फिर लगता है कि बस पढ़ते चले जाओ, इसका कोई अंत नहीं होगा। जब भक्तों में अहंकार की वृद्धि होने लगती है और वे शक्ति प्रदान कर उस अहंकार शून्य बनाकर अंतिम ध्येय की प्राप्ति करा देते हैं तथा उसे संतुष्ट कर अच्छे सुख का अधिकारी बना देते हैं। जो बाबा को नमन कर अनन्य भाव से उनकी शरण जाता है उसे फिर कोई साधना करने की आवश्यकता ही नहीं है। धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष उसे सहज ही प्राप्त हो जाते हैं। ईश्वर के पास पहुंचने के चार मार्ग हैं: कर्म, ज्ञान, योग और भक्ति। इन सब में भक्ति मार्ग अधिक कंटकाकीर्ण है, सबसे मुश्किल है, गड्ढों और खाइयों से परिपूर्ण है। परंतु यदि सदगुरु पर विश्वास कर गड्ढों और खाइयों से बचते हुए पदानुक्रमण करते हुए सीधे अग्रसर होते जाओगे तो तुम अपने ध्येय अर्थात ईश्वर में आसानी तक पहुंच पाओगे। श्री साई बाबा ने निश्चयात्मक स्वर में कहा है कि स्वयं ब्रह्मा और उनके विश्व को उत्पत्ति, रक्षण और लय करने आदि के भिन्न भिन्न शक्तियों के पृथक तत्व में एक तत्व है। इसे ही ग्रंथकारों ने दर्शाया है। भक्तों के कल्याणार्थ श्री साई बाबा ने स्वयं जिन वचनों में आश्वासन दिया था वो मैं आपको कहने जा रहा हूं। मेरे भक्तों के घर अन्न तथा वस्त्रों का कभी अभाव नहीं होगा। यह मेरा वैशिष्ट्य है कि जो भक्त मेरी शरण आ जाते हैं और अंतःकरण से मेरे उपासक हैं, उनके कल्याणार्थ मैं सदैव चिंतित रहता हूं। कृष्ण भगवान ने भी गीता में यही समझाया है। इसलिए भोजन तथा वस्त्र के लिए अधिक चिंता न करो। यदि कुछ मांगने की अभिलाषा है तो ईश्वर को ही मांगो। सांसारिक मान व उपाधियां त्याग कर ईश कृपा तथा अभय धन प्राप्त करो और उन्हीं के द्वारा सम्मानित हो जाओ। सांसारिक साधनों से कुपथगामी मत बनो। अपने इष्ट को दृढ़ता से पकड़े रहो। समस्त इंद्रियों और मन को ईश्वर चिंतन में प्रवृत्त रखो। किसी पदार्थ से आकर्षित नहीं हो। सदैव मेरे स्मरण में मेरे मन को अपने मन को लगाए रखो, ताकि यह देह, संपत्ति व ऐश्वर्य की ओर प्रवृत्त न हो। तब चित्त स्थिर, शांत व निर्भय हो जाएगा। इस प्रकार की मन स्थिति प्राप्त होना इस बात का प्रतीक है कि वह सुसंगति में है। यदि चित्त की चंचलता नष्ट न हो तो उसे एकाग्र नहीं किया जा सकता।
बाबा के उपयुक्त शब्दों को उद्धृत कर ग्रंथकार शिरडी के रामनवमी उत्सव का वर्णन करते हैं। शिरडी में मनाए जाने वाले उत्सवों में रामनवमी अधिक धूमधाम से मनाई जाती है। अतएव इस उत्सव का पूर्ण विवरण जैसा कि साई लीला में भी लिखा गया है और मैं आपको संक्षेप में बताने जा रहा हूं कि कैसे वहां पे रामनवमी शुरू हुआ। कोपर गांव में श्री गोपाल राव मुंड नाम के इंस्पेक्टर थे। वे बाबा के परम भक्त थे। उनकी 3 स्त्रियां थीं, परंतु एक की भी संतान न थे। श्री साई बाबा की कृपा से उन्हें एक पुत्र रत्न की प्राप्ति हुई। इस हर्ष के उपलक्ष्य में सन 1857 उन्हें विचार आया कि शिरडी में मेला अर्थात उर्स भरवाना चाहिए। उन्होंने यह विचार शिरडी के अन्य भक्त तात्या पाटिल, दादा कोते पाटिल और माधव राव के समक्ष विचारार्थ प्रकट किया। उन सभी को यह विचार अति रुचिकर प्रतीत हुआ तथा उन्हें बाबा की भी स्वीकृति और आश्वासन प्राप्त हो गया। उर्स भरने के लिए सरकारी आज्ञा आवश्यक थी, इसलिए एक प्रार्थना पत्र कलेक्टर के पास भेजा गया, परंतु ग्राम कुलकर्णी जो पटवारी की आपत्ति उठाने के कारण स्वीकृति प्राप्त नहीं हो सकी। परंतु बाबा का आश्वासन तो प्राप्त हो ही चुका था, अतः पुनः प्रयत्न करने पर स्वीकृति प्राप्त हो गई। बाबा की अनुमति से रामनवमी के दिन उर्स भरना निश्चित हुआ। ऐसा प्रतीत होता था कि कुछ निष्कर्ष ध्यान में रखकर उन्होंने ऐसी आज्ञा दी, अर्थात उर्स व रामनवमी के उत्सवों का एकीकरण तथा हिंदू मुस्लिम एकता, जो भविष्य की घटनाओं से स्पष्ट है कि अध्याय पूर्ण सफल हुआ। प्रथम बाधा तो किसी प्रकार हल हुई, अब दूसरी कठिनाई जल के अभाव की उपस्थित हुई। शिरडी तो एक छोटा सा ग्राम था और पूर्व काल से वहां जल का अभाव बना रहता था। गांव में केवल 2 कुएं थे, जिसमें से एक तो प्राय सूख जाया करता था और दूसरे का पानी खारा था। बाबा ने उसमें फूल डालकर उसके खारे पानी को मीठा बना दिया, लेकिन एक कुएं का जल कितने लोगों को पर्याप्त हो सकता था, इसलिए ताता पाटिल ने बाहर से जल मंगवाने का प्रबंध किया। लकड़ी और बांसों की कच्ची दुकानें बनाई गई तथा कुश्तियों का भी आयोजन किया गया। गोपाल राव गुंड के एक मित्र दामू अन्ना कासार अहमदनगर में रहते थे। वे भी संतानहीन होने के कारण बड़े दुखी थे। श्री साई बाबा की कृपा से उन्हें भी एक पुत्र रत्न की प्राप्ति हुई थी। श्री गुंड ने उनसे एक ध्वज देने को कहा। एक ध्वज जागीरदार श्री नाना साहेब निमोनकर ने भी दिया। ये दोनों ध्वज बड़े समारोह के साथ गांव में से निकाले गए और अंत में उन्हें मस्जिद, जिसे बाबा द्वारका माई के नाम से पुकारते थे, उसके कोने में फहरा दिया गया। यह कार्यक्रम अभी भी पूर्वतः ही चल रहा है। फिर एक चंदन समारोह हुआ। इस मेले में एक अन्य कार्यक्रम का भी श्री गणेश हुआ, जो चंदनोत्सव के नाम से प्रसिद्ध हुआ। यह कोरहल के एक मुस्लिम भक्त श्री अमीर शक्कर दलाल के मस्तिष्क की सोच थी। प्राय इस प्रकार का उत्सव सिद्ध मुस्लिम संतों के सम्मान में ही किया जाता है।
बहुत सा चंदन घिसकर और बहुत सी चंदन धूप थालियों में भरी जाती है तथा लोबान जलाते हैं और अंत में उन्हें मस्जिद में पहुंचाकर जुलूस समाप्त हो जाता है। थालियों का चंदन और धूप नीम पर और मस्जिद की दीवारों पर डाल दिया जाता है। इस उत्सव का प्रबंध प्रथम 3 वर्षों तक श्री अमीर शक्कर ने किया और उनके पश्चात उनकी धर्मपत्नी ने किया। इस प्रकार हिंदुओं द्वारा ध्वज और मुसलमानों के द्वारा चंदन का जुलूस एक साथ चलने लगा और अभी तक उसी तरह चल रहा है। रामनवमी का दिन श्री साई बाबा के भक्तों को अत्यंत ही प्रिय और पवित्र है। कार्य करने के लिए बहुत से स्वयंसेवक तैयार हो जाते थे और मेले के प्रबंध में सक्रिय भाग लेते थे। बाहर के समस्त कार्यों का भार तात्या पाटिल और भीतर के कार्यों को श्री साई बाबा की एक परम भक्त महिला राधा कृष्ण माई संभालती थी। इस अवसर पर उनका निवास स्थान अतिथियों से परिपूर्ण रहता था और उन्हें सब लोगों की आवश्यकताओं का भी ध्यान रखना पड़ता था। साथ ही वे मेले के समस्त आवश्यक वस्तुओं का भी प्रबंध करती थी। दूसरा कार्य जो स्वयं खुशी से किया करती थी वह थी मस्जिद की सफाई करना, चूना पोतना इत्यादि सब। मस्जिद की फर्श तथा दीवारें निरंतर धूनी जलने के कारण काली पड़ गई थी। जब रात्रि को बाबा चावड़ी में विश्राम करने चले जाते तब यह कार्य कर लिया करती थी। समस्त वस्तुएं धुनी सहित बाहर निकालनी पड़ती थी और सफाई और पुताई हो जाने के पश्चात पूर्ववत सजा दी जाती थी। बाबा का अत्यंत प्रिय कार्य गरीबों को भोजन कराना भी इस कार्यक्रम का एक अंग था। इस कार्य के लिए बृहद भोज का आयोजन किया जाता था और अनेक प्रकार की मिठाइयां बनाई जाती थी। यह सब कार्य राधा कृष्ण माई के निवास स्थान पर ही होता था। बहुत से धनाढ्य व श्रीमंत भक्त इस कार्य में आर्थिक सहायता ही पहुंचाते थे। सब कार्यक्रम इसी तरह उत्तम प्रकार से चलता रहा और मेले का महत्व शनैः शनैः बढ़ता ही गया। सन 1911 में एक परिवर्तन हुआ। एक भक्त कृष्ण राव जोगेश्वर भीष्म अमरावती के दादा साहेब खापड़े के साथ मेले के एक दिन पूर्व शिरडी के दीक्षित वाड़े में ठहरे। जब वे दलान में लेटे हुए विश्राम कर रहे थे तब उन्हें कल्पना सूझी। इसी समय श्री लक्ष्मण राव उपनाम काका महाजनी पूजन सामग्री लेकर मस्जिद की ओर जा रहे थे। उन दोनों में विचार विनिमय होने लगा और उन्होंने सोचा कि शिरडी में उर्स और मेला ठीक रामनवमी के दिन ही भरता है, इसमें अवश्य ही कोई गूढ़ रहस्य नहीं थे। रामनवमी का दिन हिंदुओं को बहुत प्रिय है। कितना अच्छा होगा यदि रामनवमी उत्सव का भी श्री गणेश कर दिया जाए। काका महाजनी के विचार रुचिकर प्रतीत हुआ।
और मुख्य कठिनाई हरिदास के मिलने की थी, जो इस अवसर पर कीर्तन व ईश्वर गुणावधि वर्ग करते थे। परंतु भीष्म ने इस समस्या को हल कर दिया। उन्होंने कहा कि मेरा स्वरचित राम आख्यान, जिसमें राम जन्म का वर्णन है, तैयार हो चुका है। मैं उसका ही कीर्तन करूंगा और तुम हारमोनियम पर साथ करना तथा राधा कृष्णमाई सुकंठ वड़ा मतलब सोंठ के शक्कर मिश्रित जो चूर्ण है वो तैयार कर देगी। तब वे दोनों शीघ्र ही बाबा की स्वीकृति प्राप्त करने हेतु मस्जिद को गए। बाबा तो अंतर्यामी थे, उन्हें तो सब ज्ञान था कि वाड़ा में क्या क्या हो रहा है। बाबा ने महाजनी से प्रश्न किया कि वहां क्या चल रहा था। इस आकस्मिक प्रश्न से महाजनी घबरा गया और बाबा के शब्दों का अभिप्राय न समझ सकने के कारण वे सतबद्ध होकर खड़े हो गए। तब बाबा ने भीष्म से पूछा कि क्या बात है। भीष्म ने रामनवमी उत्सव मनाने का विचार बाबा के समक्ष प्रस्तुत किया तथा स्वीकृति देने की प्रार्थना की। बाबा ने भी सर्वसम्मति दे दी। सभी भक्त हर्षित हुए और राम जन्मोत्सव मनाने की तैयारियां करने लगे। दूसरे दिन रंग बिरंगी झंडियों से मस्जिद सजा दी गई। श्रीमती राधा कृष्ण माई ने एक पालना लाकर बाबा के आसन के समक्ष रख दिया और फिर उत्सव प्रारंभ हो गया। भीष्म कीर्तन करने को खड़े हो गए और महाजनी हारमोनियम पर उनका साथ करने लगे। तभी बाबा ने महाजनी को बुलावा भेजा। यहाँ महाजनी संकित थे कि बाबा उत्सव मनाने की आज्ञा देंगे भी या नहीं, परंतु जब वे बाबा के समीप पहुंचे तो बाबा ने उनसे प्रश्न किया, यह सब क्या है, ये पालना क्यों रखा गया है? महाजनी ने बतलाया कि रामनवमी का कार्यक्रम प्रारंभ हो गया और इसी कारण ये पालना यहाँ रखा गया है। बाबा ने निम्बर पर से दो हार उठाए, उनमें से एक हार तो उन्होंने काका जी के गले में डाल दिया और दूसरा भीष्म के लिए भेज दिया। अब कीर्तन प्रारंभ हो गया। कीर्तन समाप्त हुआ तब श्री राजा राम के उच्च स्वर से जय जयकार हुई। कीर्तन के स्थान पर गुलाल की वर्षा की गई। जब हर कोई प्रसन्नता से झूम रहा था तब अचानक ही एक गरजती हुई ध्वनि उनके कानों में पड़ी। वस्तुतः जिस समय गुलाल की वर्षा हो रही थी उसके कुछ कण अनायास ही बाबा की आंखों में चले गए। तब बाबा एकदम क्रुद्ध होकर उच्च स्वर में अपशब्द कहने व कोसने लगे। यह दृश्य देखकर सब लोग भयभीत होकर सिटपिटाने लगे। बाबा के स्वभाव से भली भांति परिचित अंतरंग भक्त भला इन अपशब्दों का कब बुरा मानने वाले थे। बाबा के इन शब्दों तथा वाक्यों को उन्होंने आशीर्वाद समझा। उन्होंने सोचा कि आज राम का जन्मदिन है, अतः रावण का नाश, अहंकार एवं दुष्ट प्रवृत्ति रूपी राज्यों को संहार करने के लिए बाबा को क्रोध उत्पन्न होना सर्वथा उचित ही है। इसके साथ साथ उन्हें यह विदित था कि जब कभी भी शिरडी में कोई नवीन कार्यक्रम रचा जाता था तब बाबा इसी प्रकार कुपित हो जाया करते थे, इसलिए वे सब सतवध ही रहे। इधर राधा कृष्ण माई भी भयभीत थी कि कहीं बाबा पालना न तोड़ फोड़ डाले, इसलिए उन्होंने काका महाजनी से पालना हटाने के लिए कहा, परंतु बाबा ने ऐसा करने से उन्हें रोक दिया।
कुछ समय पश्चात बाबा शांत हो गए और उस दिन की महापूजा और आरती का कार्यक्रम निर्विघ्न समाप्त हो गया। उसके बाद काका महाजनी ने बाबा से पालना उतारने की अनुमति मांगी, परंतु बाबा ने अस्वीकृति करते हुए कहा कि अभी उत्सव संपूर्ण नहीं हुआ है। अगले दिन गोपाल काला उत्सव मनाया गया, जिसके पश्चात बाबा ने पालना उतारने की आज्ञा दे दी। उत्सव में दही मिश्रित पोहा और एक मिट्टी के बर्तन में लटका दिया जाता है और कीर्तन समाप्त होने पर वह बर्तन फोड़ दिया जाता है और प्रसाद के रूप में पोहा सबको वितरित कर दिया जाता है, जिस प्रकार की श्री कृष्ण ने ग्वालों के साथ किया था। रामनवमी उत्सव इसी तरह दिन भर चलता रहा। दिन के समय दो ध्वजों का जुलूस और रात्रि के समय चंदन का जुलूस बड़ी धूमधाम और समारोह के साथ निकाला गया। इस समय के पश्चात ही उर्स रामनवमी के उत्सव में परिवर्तित हो गया। अगले वर्ष मतलब 1912 से रामनवमी के कार्यक्रमों की सूची में वृद्धि होने लगी। श्रीमती राधा कृष्णमाई ने चैत्र की प्रतिपदा से नाम सप्ताह प्रारंभ कर दिया। नाम सप्ताह होता है लगातार दिन रात 7 दिन तक भगवत नाम लेना नाम सप्ताह कहलाता है। सब भक्त इसमें बारी बारी से भाग लेते थे। वे भी प्रातःकाल सम्मिलित हो जाया करती थी। देश के सभी भागों में रामनवमी का उत्सव मनाया जाता था। इसलिए अगले वर्ष हरिदास के मिलने की कठिनाई पुनः उपस्थित हुई, परंतु उत्सव के पूरी समस्या हल हो गई। 5-6 दिन पूर्व श्री महाजनी का बुलावा बाला बुआ से अकस्मात भेंट हो गई। अब बुआ साहब आधुनिक तुकाराम के नाम से प्रसिद्ध थे और इस वर्ष कीर्तन का कार्य उन्हें ही सौंपा गया। फिर अगले वर्ष सन 1913 में श्री हरिदास, सतारा जिले के बाला बुआ सातरकर थे। श्री हरिदास बृहद सिद्ध कवटे ग्राम में प्लेग का प्रकोप होने के कारण अपने गांव में हरिदास का कार्य नहीं कर सकते थे। इस वर्ष वे शिरडी में आए। काका साहब दीक्षित ने उनके कीर्तन के लिए बाबा से अनुमति प्राप्त की। बाबा ने उन्हें यथेष्ट पुरस्कार दिया। सन 1914 से हरिदास की कठिनाई बाबा ने सदैव के लिए हल कर दी। उन्होंने कार्य अस्थायी रूप से दास गनु महाराज को सौंप दिया। तब से इस कार्य को उत्तम रीति से सफलता और विद्वतापूर्वक पूर्ण लगन से निभाते रहे। सन 1912 से उत्सव के अवसर पर लोगों की संख्या में उत्तरोत्तर वृद्धि होने लगी। चैत्र शुक्ल अष्टमी से द्वादशी तक शिरडी में लोगों की संख्या में इतनी अधिक वृद्धि हो जाया करती थी मानो मधुमक्खी की छत्ता लगा हुआ हो। दुकानों की संख्या में वृद्धि हो गई। प्रसिद्ध प्रसिद्ध जो पहलवानों की कुश्तियां होने लगी। गरीबों को बृहद स्तर पर भोजन कराया जाने लगा। राधा कृष्ण माई के घोर परिश्रम के फलस्वरूप शिरडी को संस्थान का रूप मिला।
संपत्ति भी दिन प्रतिदिन बढ़ने लगी। एक सुंदर घोड़ा, पालकी, रथ और चांदी के अन्य पदार्थ, बर्तन, पात्र, शीशे इत्यादि भक्तों ने उपहार में भेंट किए। उत्सव के अवसर पर हाथी भी बुलाया जाता था। यद्यपि संपत्ति बहुत बढ़ी, परंतु बाबा उन सब से सदा निरपेक्ष ही रहते थे। वे सदैव उसे उपेक्षा की दृष्टि से देखते और सदैव की भांति ही साधारण वेशभूषा धारण करते थे। यह ध्यान देने योग्य है कि जुलूस तथा उत्सव में हिंदू और मुस्लिम दोनों ही साथ साथ कार्य करते थे, परंतु आज तक उनमें कोई विवाद नहीं हुआ और ना कोई मतभेद ही। पहले पहले तो लोगों की संख्या 5,000 7,000 के लगभग ही होती थी, परंतु किसी किसी वर्ष तो यह संख्या 75,000 तक पहुंच जाती थी। फिर भी ना कभी कोई बीमारी फैली और ना कोई दंगा हुआ। फिर मंदिर का जीर्णोद्धार भी किया गया। जिस प्रकार उर्स या मेला भराने के विचार प्रथमतः श्री गोपाल गुंड को आया था, उसी प्रकार मस्जिद के जीर्णोद्धार का विचार भी प्रथमतः उन्हीं को आया। उन्होंने इस कार्य के निमित्त पत्थर एकत्रित कर उन्हें वर्गाकार करवाया, परंतु इस कार्य का श्रेय उन्हें प्राप्त नहीं होना था। यह सुयस तो नाना साहेब चांदोरकर के लिए सुरक्षित था और फर्श का कार्य काका साहब दीक्षित के लिए। प्रारंभ में बाबा ने इस कार्यों के लिए स्वीकृति नहीं दी, परंतु स्थानीय भक्त महालसापति के आग्रह करने से बाबा की स्वीकृति प्राप्त हो गई और एक रात में ही मस्जिद का पूरा फर्श बन गया। अभी तक बाबा एक टाट के टुकड़े पर ही बैठते थे। अब उस टाट के टुकड़े को वहां से हटाकर उसके स्थान पर एक छोटी सी गादी बिछा दी गई। सन 1911 में सभा मंडप भी घोर परिश्रम के उपरांत ठीक हो गया। मस्जिद का आंगन बहुत छोटा और असुविधाजनक था। काका साहब दीक्षित आंगन को बढ़ाकर उसके ऊपर छप्पर बनवाना चाहते थे। यथेष्ट द्रव्य राशि व्यय कर उन्होंने लोहे के खंभे, बल्लियां और कैंचियां मोल ली और कार्य भी प्रारंभ हो गया। दिन रात परिश्रम कर भक्तों ने लोहे के खंभे जमीन में गाड़े। जब दूसरे दिन बाबा चावड़ी से लौटे, उन्होंने उन खंभों को उखाड़कर फेंक दिया और अति क्रोधित हो गए। वे एक हाथ से खंभा पकड़कर उसे उखाड़ने लगे और दूसरे हाथ से उन्होंने तात्या का साफा उतार दिया और उसमें आग लगाकर गड्ढे में फेंक दिया। बाबा के नेत्र जलते हुए अंगारे के सदृश लाल हो गए। किसी को भी उनकी ओर आंख उठाकर देखने का साहस नहीं होता था। सभी बुरी तरह से भयभीत होकर विचलित होने लगे, अब क्या होगा। भागोजी शिंदे जो कोढ़ी व्यक्ति थे, कुछ साहस करके आगे बढ़े, पर बाबा ने उन्हें धक्का देकर पीछे धकेल दिया। माधव राय का भी वही गति हुई। बाबा उनके ऊपर भी ईंट के ढेले फेंकने लगे। जो भी उन्हें शांत करने गया उसकी वही दशा हुई। कुछ समय के पश्चात क्रोध शांत होने पर बाबा ने एक दुकानदार को बुलाया और एक जरीदार फेटा खरीदकर अपने हाथों से उसे तात्या के सर पर बांधने लगे।
जैसे कि उन्हें विशेष सम्मान दिया गया हो। यह विचित्र व्यवहार देखकर भक्तों को आश्चर्य हुआ। वे समझ नहीं पा रहे थे कि किस अज्ञात कारण से बाबा इतने क्रोधित हुए, उन्हें तात्या को क्यों पीटा और तत्क्षण उनका क्रोध क्यों शांत हो गया। बाबा कभी कभी अति गंभीर और शांत मुद्रा में रहते थे और बड़े प्रेम पूर्वक वार्तालाप किया करते थे, परंतु अनायास ही बिना किसी गोचर कारण के वे क्रोधित भी हो जाया करते थे। ऐसी अनेक घटनाएं देखने में आ चुकी थी, परंतु उसका निर्णय कर सकना किसी के बस में की बात नहीं थी। अतः जिस क्रम से वे याद किए जाते रहे उसी प्रकार उनका वर्णन भी किया हमेशा लोगों ने अपने अपने हिसाब से किया। अभी अगले अध्याय में हम आपको बताएंगे कि बाबा यवन है या हिंदू, इसका विवेचन किया जाएगा तथा उनके योग, साधन, शक्ति और अन्य विषयों पर भी विचार किया जाएगा। ओम श्री सद्गुरु साईनाथाय नमः। तो हम ये अध्याय समाप्त करते हैं। धन्यवाद। आपका हमारे चैनल पे स्वागत है। आप हमारे चैनल पे सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीजिएगा और हमारे वीडियो को जरूर शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद।